दोस्तों, पांडवों की माता कुंती का जन एक यदुवंशी परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम सूर्शेन था वासुदेवजी जिन्होंने श्रीकृष्ण का पालन पोशन किया था वह कुंती के छोटे भाई थे कुंती का जन्म होने पर उनके माता पिता ने उनका नाम प्रथा रखा था परन्तु कुंती के पिता सूरसेन ने एक बार अगनी के सामने है पृतिग्या लिथी कि वह अपनी पहली संतान, अपनी बुवा के संतान हीन बेटे कुंती भोज को देंगे इसी लिए उन्होंने अपनी पुत्री प्रथा को कुंती भोज को गोद दे दिया था और इसी कारण प्रथा का नाम कुंती भी पड़ गया था एक समय की बात है, जब कुंती छोटी ही थी, तब दुरवाशा रिशी अपने शिश्यों के साथ कुंती भोज के यहां आ गए कहते हैं, दुरवाशा रिशी बड़े ही क्रोधी स्वभाव के थे अगर उनके आदर सतकार में कोई थोड़ी भी कमी कर देता था, तो वह उन्हें तुरंत श्राब दे देते थे इसीलिए राजा कुंती भोज के साथ मिलकर उनकी पुत्री कुंती ने दुरवाशा रिशी की बहुत सेवा की कुंती के सेवा भाव से दुरवाशा रिशी बहुत ही ज़्यादा प्रसंद हुए उन्होंने कुंती को एक अच्छा सा वरदान देने के लिए कुंती का पूरा भविश्य अपने योग बल से देख डाला जिससे उन्हें यह पता चला कि कुंती भविश्य में अपने पती द्वारा कभी मा नहीं बन पाएगी इस दुख को दूर करने के लिए उन्होंने कुंती को एक मंत्र दिया और कुंती से कहा कि तुम इस मंत्र को पढ़कर जिस भी देवता को याद करोगी वह देवता तुम्हारे सामने आ जाएगा और उस देवता की करपा से तुम्हें पुत्र प्राप्त होगा दोस्तों कुंती उससे में ना समझ थे वह यह नहीं जान पाई कि दुर्वासा रिशी जैसे महान रिशी ने उसे यह मंत्र भाविश्य के कष्टों को दूर करने के लिए दिया है इसलिए उस मंत्र को लेकर उस ना समझ कुंती के मन में एक तरह की उत्सुकता सी होने लगी थी इसलिए एक दिन उसने सभी से छुप कर उस मंत्र से आस्मान में चमगरह भगवान सूर्य को याद किया तो उस मंत्र के प्रभाव से सूर्य देव को कुंती के पास आना पड़ा और उस मंत्र के प्रभाव के कारण ही कुंती को पुत्र देने के लिए उन्हें गर्वती भी करना पड़ा जिसकी वजह से कुंती को उस उम्र में ही एक बालक को जन देना पड़ा परन्तु समाज के भै और कलंग के चलते कुंती ने उस बालक को सभी से छपा कर गंगा नदी में बहा दिया था कुंती का यह बालक गंगा नदी में बहते हुए अधीरत नाम के एक सार्थी को मिल गया था आप सभी लोग यह तो जानते ही हैं कि यही बालक बड़ा होकर महावीर कर्ण के नाम से प्रसिद्ध हुआ था दोस्तों जैसा कि आप लोगों को यह भी मालूम ही होगा कि जब कुंती युआ हुई तब उनके विभा के लिए कुंती भोज ने स्वेमवर की घोशना कर दी थी तब अपने उस स्वेमवर में कुंती ने कुरुवंश के राजा पांडू को वर माला पहना कर अपने पती के रूप में चुन लिया था कुंती से विभा होने के बाद राजा पांडू ने मदर राज के राजा शली की बहन मादरी से एक और विभा किया था इस तरहे राजा पांडू की दो रानिया हो गई थी कुंती और मात्रे दोस्तों राजा पांडू को शिकार खेलने का बड़ा शौप था इसी कारण एक दिन वह अपनी दोनों पत्नियों को लेकर जंगल में शिकार खेलने के लिए चले गई थे और काफी दिनों तक वह जंगल में शिकार खेलते रहे थे एक दिन शिकार के समय राजा पांडू को एक हिरन और हिरनी मैथुन करते वे दिखाई पड़ते हैं तो वह अपने बानों से उन दोनों को शिकार कर लेते हैं परन्तु रह हिरन और हिरनी वास्तव में किंदम रिशी और उनकी पत्नी थी जो अपने तपो बल से हिरन और हिरनी बनकर आनन ले रहे थे इसलिए मरतेफे किंदम रिशी ने पांडू को श्राप दिया कि मुझे हिरन की रूप में मारते हुए तुम्हें ब्रह्म हत्या तो नहीं लगेगी परन्तु तुमने मुझे जिस अवस्था में मारा है उसी अवस्था में यानि जब तुम अपनी पत्नी के साथ सेवास कर रहे होंगे तो उसी सेवास के दौरान तुम्हारी मिर्ट्य हो जाएगी और मेरी पत्नी की तरहे तुम्हारी पत्नी भी तुम्हारे साथ सती हो जाएगी यह श्राप देकर किंदम रिशी ने अपने प्रांध याल दिये थे किंदम रिशी के ऐसे श्राप के बाद राजा पांडुन यह निश्य किया कि वह जंगल में ही रहेंगे और सन्यासी जीवन का पालन करेंगे उन्होंने यह श्राप की घटना अपने दोनों पत्नियों को बताई और दोनों से विंती की कि वहें वापिस हस्तनापुर चली जाएं परन्तु उनकी दोनों पत्नियों कुंती और मादरे ने उनका साथ नहीं छोड़ा और दोनों पत्नियां अपनी काम भावना को त्याग कर अपने पती के साथ सन्यासी बन कर उसी जंगल में तब करने लगी और अपने साथ आई सैनिकों को राजसी वस्त्रों और आभुशनों को वापिस देखकर हस्तनापुर भेज दिया दोस्तों, राजा पांडू के इस तरह से सन्यासी होने के कारण ही उनके नेत्र हीन बड़े भाई धत्राष्ट को हस्तनापुर का राजा बना दिया गया था वन में तब करते हुए राजा पांडू को एक दिनी है खयाल आया कि संतान हीन मनुष्य के लिए तो स्वर्ग का द्वार ही बंद रहता है यह खयाल आने पर वह बड़े ही व्याकुल रहने लगे क्योंकि वह अपनी दोनों पत्नियों से संतान तो पैदा ही नहीं कर सकते थे राजा पांडू की इस परिशानी की बात जब दोनों पत्नियों को पता चली तब कुंती को खयाल आया कि भविशी की इसी मुसीबत के लिए दुरवासा रिशी ने उन्हें वह मंत्र दिया था तब उन्होंने अपने पती राजा पांडू को उस मंत्र के बारे में बता दिया था कुंती की यह बात सुनकर राजा पांडू बहुत खुश हुए और उन्होंने कुंती से तीन पुत्रों की मांग करते हुए यह कहा कि मुझे एक धर्मात्मा, एक महावलवान और एक इंद्र जैसा पराक्रमी पुत्र दो तब अपने पती की इच्छा से कुंती ने एक एक करके धर्मराज, वायुदेव और इंद्र का अहवान किया और एक एक साल के अंतर में तीन साल के भीतर महाराज पांडू को योडिस्टर, भीम और अरजुन जैसे पराक्रमी पुत्र प्रदान किये इन तीन पुत्रों को पाकर महाराज पांडू बहुत ही खुश रहने लगे थे परन्तु तभी उनका खायाल अपनी दूसरी पत्नी मादरी पर गया जिसे कुंती की तरह मा बनने का स्वभाग के प्राप्त नहीं हुआ था तब उन्होंने कुंती से विंती की कि वह अपने मंत्रों की शक्ती से मादरी के गर्व से भी पुत्र उत्पन कराने का पुणिक काम करें पती की बात सुनकर कुंती ने मादरी से कहा कि तुम अपने मन में किसी भी देवता का स्मरण करो तब मादरी ने अश्वनी कुमारों का स्मरण किया मंत्रक शक्ति से अश्वनी कुमारों द्वारा जुड़वा बच्चों नकुल और शहदेव का जन्म हुआ पांच बच्चों के जन्म के बाद राजा पांडू बड़े ही प्रसंद और निश्चित रहने लगे थे इसी कारण एक बार बसंत रितु में जब महराज पांडू अपनी पतनी मादरी के साथ फूलों से भरे उपन में घूम रहे थे तो ऐसे वातावरण में महराज पांडू के शरीर में काम वासना का संचार हो गया था और वे मादरी के बहुत समझाने और मना करने के बावजूद काम में अंधे होकर मादरी के साथ जबरन मैथुन करने लगे और तभी रिशी के श्राब के कारण उनकी मृत्ति हो गई थी इसलिए राजा पांडो की पत्नी मादरी अपने पती की चिता के साथ ही सती हो गए और महरानी कुंती अपने पांचों पुत्रों को लेकर वापिस हस्तना पुदा गई थी